हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel crazy study by Vishal पर। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, SSC CHSL 2021 की जो एग्ज़ाम की डेट है Lockdown के बाद वो आ गई है। 4 अगस्त से दोस्तों इनका जो है पेपर स्टार्ट हो रहा है, जो कि 20 अप्रैल को हो रहा था अच्छी खासी, लेकिन कोरोना वायरस की महामारी की वजह से इस एग्ज़ाम को जो है स्थगित कर दिया गया था। तो दोस्तों अब CHSL exam की नई डेट आ गई है और जल्द ही 3 से 4 दिनों के बीच में ये एग्ज़ाम जो है 4 अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसी बीच में दोस्तों कई बच्चों की जो मेरी लास्ट वीडियो थी SSC CHSL से रिलेटेड, तो उस पर कई सारे नए-नए कमेंट आए थे। तो आज मैं उन सारे कमेंट्स को दोस्तों जो है वो उनके बारे में बताना चाहता हूँ कि आपको क्या जो है उसमें असुविधा हो सकती है और क्या आपको दोस्तों उसमें डॉक्यूमेंट लेके जाना है। तो इसीलिए मैंने उस वीडियो के बाद एक वीडियो और बनाई है SSC CHSL exam की दोस्तों 2.0 की। ठीक है दोस्तों, इसमें मैं आपको सब कुछ क्लैरिटी से बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि Lockdown के बाद क्या-क्या ज़रूरी है, वैक्सीनेशन ज़रूरी है, क्या ले जाना है, आधार कार्ड में कुछ गड़बड़ी है तो क्या करें, सब कुछ दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि आने वाली CHSL exam question paper की जो वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों SSC CHSL 2021 के एग्ज़ाम में कुछ बातें जो है आपको ध्यान में रखनी है। कौन-कौन सी, आपको पहले समय से 1.5 घंटा पहले अपने सेंटर पर पहुंच जाना है। ठीक है दोस्तों, आपके admit card पर दोस्तों एक रिपोर्टिंग टाइमिंग होगी, है ना, और एक लास्ट टाइमिंग होगी। तो दोस्तों जो आपकी रिपोर्टिंग टाइमिंग है उससे दोस्तों आपको 30 मिनट पहले पहुंचना है और जो लास्ट टाइमिंग है उससे 1.5 घंटा पहले पहुंचना है। ठीक है दोस्तों, तो आपके admit card पर जो टाइमिंग है उससे आपको 30 मिनट पहले जो है पहुंचना है। बाकी ये 1 घंटा दोस्तों आपको अंदर बिना फालतू में बिठा के रखते हैं, तो आप कोशिश करना कि लास्ट टाइम का जो पीरियड है उससे 10 या 15 मिनट पहले ही जाएं, वरना आपको 1 घंटे तक वो अंदर बिठा कर रखेंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों जो है एंट्री बंद हो जाने के बाद दोस्तों जो लास्ट रिपोर्टिंग टाइमिंग है वो होने के बाद किसी भी व्यक्ति को एंट्री नहीं दी जाएगी, चाहे वो फिर कितना भी पावरफुल पर्सन क्यों ना हो। ठीक है, उसके बाद दोस्तों admit card आपको ज़रूर लेकर जाना है। admit card के साथ दोस्तों आपको 2 रंगीन कलर्ड दोस्तों पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेकर जानी है। जो आपने फॉर्म में फिल करी है दोस्तों वो कंपलसरी नहीं है कि जो आपने फॉर्म में फिल करी है आप वही लेकर जाएं। अगर आपके पास वो फ़ोटो नहीं है तो आप दूसरी लेके जा सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको वैलिड आईडी प्रूफ ज़रूर लेकर जाने हैं, क्योंकि Ssc का जो admit card है और जो आपका आईडी प्रूफ आप लेकर जाएंगे तो उस पर सारी चीज़ें सेम होनी चाहिए और वो भारत सरकार के द्वारा जारी की जानी चाहिए। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आप आईडी प्रूफ में क्या-क्या ले जा सकते हैं इसमें बताया गया है। पासपोर्ट ले जा सकते हैं, आधार कार्ड ले जा सकते हैं, print out of e Aadhaar card ले जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हैं दोस्तों आप। और अगर कोई भी जो सरकारी उपक्रम या सरकारी कंपनी है उसने आपको कोई आईडी कार्ड जो है जारी किया है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो या कोई पब्लिक सेक्टर की कंपनी क्यों ना हो, उसने कोई आपको आईडी कार्ड जारी किया है तो आप वो ले जा सकते हैं एज अ आईडी प्रूफ। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों आप जो है अगर आपके पास आधार कार्ड में कोई मिस्टेक है, पैन कार्ड या फिर पहचान पत्र में आपके कोई मिस्टेक है तो आप जो दसवीं की जो आपकी दोस्तों सर्टिफिकेट होता है दसवीं का दोस्तों, ट्वेल्थ का नहीं चलेगा यहाँ पे, दसवीं का सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं, कॉलेज के आईडी कार्ड्स ले जा सकते हैं, स्कूल का आईडी कार्ड ले जा सकते हैं। तो आप ये सब जो है ले जा सकते हैं, लेकिन ये सब आपको ओरिजिनल लेकर जाना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप वोटर्स आईडी कार्ड ले जा सकते हैं, आपका पहचान पत्र, पैन कार्ड जो होगा दोस्तों आप वो ले जा सकते हैं। या फिर दोस्तों आप कोई एक्स सर्विस मैन हो तो उसकी जो डिस्चार्ज बुक होती है दोस्तों, जो कि issue by ministry of defence करता है, इसको आप ले जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों। और कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ जो कि इशू करी हो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, इन दोनों में से किसी ने भी आप वो ले जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें आपको दोस्तों ज़रूर ध्यान रखनी है। बस आपको दोस्तों एक चीज़ का यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है कि आप जो admit card लेकर जा रहे हैं और जो आईडी प्रूफ आप लेकर जाओगे उसका जो डाटा है वो सेम होना चाहिए एज पर admit card, और admit card का जो डाटा है वो सब सेम होना चाहिए एज पर आईडी कार्ड। ठीक है दोस्तों। तो आपको मतलब सब कुछ ऐसा लेके जाना है जो सेम हो। उसके बाद दोस्तों कुछ कोविड नाइन्टीन की इंस्ट्रक्शन है वो भी मैं बता देता हूँ आपको। फेस मास्क दोस्तों ले जाना कंपलसरी है। हैंड सैनिटाइज़र दोस्तों आप कंपलसरी नहीं है, बट आप ले जा सकते हैं एक छोटी बोतल हैंड सैनिटाइज़र की। ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं, बट वो अलाउ अंदर नहीं करेंगे। ठीक है, क्योंकि कई सेंटर्स पर जो है वो वहाँ पर पानी उपलब्ध होता है तो आपको जो है वो बोतल अंदर नहीं ले जाने देंगे। ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप कोविड नाइन्टीन का जो सेल्फ डिक्लेरेशन है वो आप फॉर्म प्रिंट आउट करके उसको भर लेना, या फिर वो वहीं पर आपको सेंटर के अंदर भरवाते हैं। ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वैक्सीन। दोस्तों जिस व्यक्ति ने वैक्सीन नहीं लगवाई क्या उसको एंट्री नहीं मिलेगी? तो ऐसा कुछ नहीं है कि जिस व्यक्ति ने वैक्सीन लगवाई है सिर्फ उसी को एंट्री मिलेगी, जिस व्यक्ति ने वैक्सीन नहीं लगवाई उसको नहीं मिलेगी। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वैक्सीन कंपलसरी नहीं है, वैक्सीन इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपके नहीं लगी तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप ऐसे भी जो है एग्ज़ाम देने जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो SSC CHSL exam की, जो कि Lockdown के बाद आपको ध्यान रखनी है। और दोस्तों आपको एकदम फ्री माइंड होकर एग्जाम देने जाना है और एग्जाम में जो है आपको अच्छा प्रदर्शन करना है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आशा करता हूं कि आपका एग्जाम काफ़ी अच्छा जाए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।